वेलकम चिल्डरन वीडियो के स्टार्टिंग में ही सबसे पहले एक बात बता दूँ इस वीडियो में CBSC में जो चल रही है धांदले बाजी आपकी कॉपी चेकिंग में उसका खुलासा होने वाला है सारे points मेरे पास आ चुके हैं जिनको मैं एक written form में लेके आया हूँ और ये जो source है मेरा जिससे मैं ये लेके आया हूँ उन्होंने मुझे बताए हैं नाम में disclose नहीं करूँगा कुछ चीज़े मैं disclose नहीं करूँगा लेकिन कुछ चीज़े मैं आपके साथ बिल्कुल share करने वाला हूँ और कुछ advice देने वाला हूँ तो ये जो 4-5 points हैं इस वीडियो में को बिल्कुल last तक देखते रहना जैसे ही ये वीडियो मेरे चैनल पे जाएगी उसके 5 घंटे बाद, 6 घंटे बाद, 1 दिन बाद, 2 दिन बाद आपको ये ही content दूसरे चैनल पे नजर आएगा नहीं तो आपको मेरी बात पर भरोसा नहीं है तो आज आप इस content को note कर ले ना जो मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ इसी तरह की वीडियो ये ही बात हैं घुमा फिरा के अब आपके पास आएंगी सबसे पहले मैंने वीडियो बना दिया था आपके marks बढ़ेंगे ठीक है उस ताइम पर कुछ लोगों ने नहीं माना लेकिन जब बाद में कि अब सुप्रीम कोर्ट ने ये कह दिया अब ये कह दिया तब दूसरे लोगों ना भी वो वीडियो बना दिया है ठीक है तो अब मैं वीडियो स्टार्ट कर रहा हूँ तो भाई लोगों सबसे पहला rule जो आया है new इसके तहट एक जो examiner है जो CBSC की copy check कर रहा है उसको 25 copy check करनी है पूरे दिन में ठीक है CBSC के written module के हिसाब से कि teacher जो है जो examiner जो copy correction में involved है उसको fresh होना जरूरी है and it is not good for a teacher कि वो 25 से जादा copy चेक करे चलो बहुत अच्छी बात है अब हो क्या रहा है जिस region में जिस center पे copy चेक हो रही है जैसे school में क्या होता है school में teachers के उपर coordinator होते है academic head होते है principal होते है management होते है ऐसे ही in centers पे जो खुलासा मैं करने वाला हूँ इस video में in centers में क्या हो रहा है वहाँ पे head, head के उपर एक और head फिर center head ये लोग है 25 ही copy check होंगी लेकिन जो head है ये ये भी चाते हैं कि इनका काम समय से पहले या समय पे complete हो जाए तो ये indirectly pressure बना रहे है teachers पे कि आप एक दिन में 40 copy check करो कोई दिक्कत नहीं है 45 copy check करो हम देख लेंगे अब इससे क्या नुकसान होने वाला है वो मैं आपको बता दू अब आपको लगा यार इस पेपर में तो मेरे 75 marks आई जाएंगे लेकिन आप देखना और जब जब result अनाउंस होगा तब मुझे comment section में बताना कि ज़र आपने उस दिन एक वीडियो बनाया था उसमें आपने यह वाली बात की थी और मुझे यह लग रहा है चिल्डन याद रखना अगर तुमको ऐसा लगे कि मेरे 5 नंबर कम है मेरे 6 नंबर कम है अपने copy correction के लिए जरूर जाएंगे आप लोग वैसे तो cbsc ने अपने जो copy correction वाले लोग है उनको पूरी guidelines का चिठ्था दिया हुआ ह पिल्कुल इसी तरह की है जब आप google से कोई software download करते हो तो बहुत बड़ी guidelines आती है जिसको आप और हम बिना देखे agree कर देते हैं करते हैं तो लंबा चोड़ा एक चिठ्था है लेकिन उसका कोई भी follow नहीं हो रहा है इसके अलावा जो एक और खुलासा हुआ है वो खुलासा ऐसा भी कर रहे हैं अगर उनको लगरा रहे है आपने बच्चों को ज़्यादा नंबर दे दिये इतने नंबर थोड़ी जरूरी है ताकि उनकी भी importance पता चले तो वो लोग बच्चों के नंबर को भी कम करवा रहे है ठीक है असी दे दिये तो 75 कर दो 75 कर दिये तो अरे तरे की चीजे हैं इसके अलावा एक चीज और मुझे सुनने में आई है कि वहाँ जो शिडूल है इतना ज़्यादा है टीचर्स को इतनी कॉपी चेक करनी है कि उनके पास लंच करने का वाश रूम जाने का ठीक है वो भी अच्छे से टाइम नहीं मिल रहा एक चीज आपको लास्ट में बता दूँ अब आपका टैंथ वालों का पेपर है हिंदी का हिंदी के सारे क्वेशन आंसर मैंने इंगलिश बाबा चैनल पे बना दिये है इसके अलावा आपको 60 सेकिंड में किसी भी क्वेशन का आंसर चाहिए तो उसके लिए जो एप है वो मैंने बता दिया CBSC के बच्चों को CUET के बच्चों को competitive बच्चों को help करेगा ये एप इस एप का जो link है children वो मैंने description में भी डाल दिया है और pin भी कर दिया है तो अभी जाओ और अभी download कर लेना मिलता हूं अगले video में बाबाई